व्हाट्सअप गाइस, जोनी सर, और आज के इस वीडियो में मैं एनालिसिस करने वाला हूँ HCL का offer letter को, और जो भी फ्रेशर को offer letter मिलता है वो कैसा होता है, कितने पैसे In hand आते हैं, कितने पैसे का बॉन्ड होता है और कितने रुपए आपको मेडिकल में मिलते हैं, कितने साल का एग्रीमेंट होता है, सब कुछ पूरा डिटेल में, और वो भी एक अच्छे से किसी एकदम साफ़ सुथरे offer letter को मैंने डाउनलोड किया है इसके लिए। और जैसे मैंने डिजिटल और निंजा का offer letter को एनालिसिस किया था, ठीक उसी तरीके से मैं HCL का offer letter को एनालिसिस करने वाला हूँ। तो आप सभी को डाउट होता है ना कि कितने पैसे मिलेंगे यार, आ, मेरा साढ़े तीन लाख का पैकेज लग गया, कितने पैसे हाथ में आएंगे, तो पूरा डाउट आज क्लियर करूँगा, एक एक चीज़ आपके सामने होगी। तो मूव करते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, और यहाँ पर तो वो कॉन्ग्रेचुलेशन जो मेल लिखी हुई होती है वो चीज़ है, तो वो चीज़ हमारे काम की नहीं है। अब देखते हैं सीधे कि ये लोकेशन है उनका, जो भी जिनका भी ये offer letter है, और टोटल कंपनसेशन will be साढ़े तीन लाख पर एनम, ठीक है। तो ये उनका टोटल जो पैकेज है वो साढ़े तीन लाख का है, ठीक है। You will be required to sign a service agreement of twenty four months, मतलब दो साल का इसमें सर्विस एग्रीमेंट है, और I N R one point two lakh का सर्विस एग्रीमेंट है, मतलब बीच में अगर कंपनी छोड़ते हो तो सवा लाख रुपए आपको जमा करने होंगे, ठीक है। ज्वाइनिंग से ठीक चौबीस मंथ कैलेंडर डेज इसमें, ठीक है, ऐसा नहीं कि वर्किंग डेज नहीं, कैलेंडर डेज, ठीक है। और बारह मंथ्स की प्रोबेशन, मतलब एक साल की प्रोबेशन पीरियड होते हैं। प्रोबेशन पीरियड क्या होता है कि जब तक कंपनी आपको परमानेंट एम्प्लॉय आप नहीं हो, ठीक है, आप एक प्रोबेशनर हो, ठीक है, उस बीच में आपको कंपनी निकाल सकती है। आपको किसी भी तरीके से अगर गड़बड़ी होती है आपके डॉक्यूमेंट्स में, किसी भी तरीके के आपके अंदर डॉक्यूमेंट, आपके खुद के अंदर कोई गड़बड़ी करते हो, काम अच्छे से नहीं करते हो, कंपनी आपको बारह मंथ के अंदर अंदर निकाल सकती है, ठीक है। हालांकि ले ऑफ तो कभी भी हो सकता है प्राइवेट कंपनियों में, ठीक है। तो एक खास बात और मैं बता दूं, जितने भी लोगों का ये डाउट है, at the time of joining you are required to have completed your degree without any standing arrear backlogs. ये साफ साफ बात याद रखो कि बैकलॉग होगी तो ज्वाइनिंग नहीं होगी। बहुत सारे लोगों का मैं बार बार रिपीट करता हूँ, बैकलॉग है ज्वाइनिंग नहीं होगी, बैकलॉग क्लियर करो ज्वाइनिंग होगी, एक भी बैकलॉग नहीं रहना चाहिए, ठीक है। आप इंटरव्यू दे सकते हैं, आपको offer letter मिल सकता है, आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल सकता है, लेकिन आपकी बैकलॉग अगर एक्टिव है तो आपकी ज्वाइनिंग कभी नहीं हो सकती, ठीक है। अब प्लीज़ शेयर your acceptance. अच्छा, तीन दिन का ये समय होता है offer letter एक्सेप्ट करने के लिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आ, क्योंकि ये सारी चीज़ें पढ़ के मैं अपना टाइम लॉस और आपका टाइम लॉस नहीं करने वाला, क्योंकि अगर मैं भी ये सारी चीज़ें पढ़ूँ तो फिर आप में और मेरे में अंतर क्या होगा। आपको यहाँ पे मेन मेन चीज़ें मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि offer letter आपको पढ़ने की भी अब जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब ये सब क्या पढ़ोगे, please note that in case you are unable to report for joining on the respective date, this offer and appointment letter extended to HCL Technologies Limited will stand withdrawn without any liability, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप खुद से पढ़ के समझ सकते हो, ठीक है। अब आते हैं जो हमारा मेन पार्ट है, कंपनसेशन। और कंपनसेशन जो साढ़े तीन लाख आपको मिल रहा है उसमें कितना पैसा हाथ में आएगा। अब ये इवन बैंड है इनका, ठीक है, नाम है Bhuma Sai Kumar, E one band, software engineer, और लोकेशन है जो है वो हैदराबाद का है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम कैलकुलेट कर लेते हैं कि भैया जो जो कैलकुलेटर हम खोल के और सबके सामने मैं कैलकुलेट करूँगा, जैसे बाकियों के लिए मैंने कैलकुलेट किया था। तो बेसिक सैलरी पंद्रह हज़ार उनहत्तर की, तो पंद्रह हज़ार उनहत्तर रुपये की बेसिक सैलरी है। साथ में हाउस रेंट अलाउंस सात हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये, सात हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये आपके हो गए बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये, ठीक है। अब इसके अलावा हाँ, यहाँ पे साफ साफ लिख भी दिया कि बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये आपको मंथली मिलेंगे और ये टोटल हो गया दो लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ सात। तो साढ़े तीन लाख में साफ साफ आपको दो लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ सात रुपये मिलेंगे। इसके बाद का जो अस्सी हज़ार के लगभग रुपये है, उन्यासी हज़ार, वो कहाँ जाएगा? तो वो जाएगा प्रोविडेंट फंड में, इक्कीस हज़ार आपके रुपये जाएंगे, ठीक है। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम में आपके दस हज़ार रुपये जाएंगे, जोड़ते रहना। इसके अलावा ग्रेचु ग्रेचुइटी जो होता है, जो कि पीएफ की तरह ही होता है, वो उसमें आपके आठ हज़ार छः सौ चौरानवे रुपये जाएंगे, ठीक है, ग्रेचुइटी में। अब ये सारे जो क्या हैं, ये रिटायरल्स हैं, मतलब रिटायर के समय ये चालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये पर ईयर आपके रिटायरल्स में जमा होंगे, वो आप रिटायर करोगे, बीच में पीएफ अकाउंट से आप पैसे निकाल सकते हो। मेडिकल इंश्योरेंस जो है पर ईयर आपका चेंज होते रहता है और ग्रेचुइटी जो है वो आठ हज़ार छः सौ चौरानवे रुपये हर साल आपका जमा होते रहता है, जो कि रिटायर के समय मिलता है, ठीक है, एक अच्छा खासा अमाउंट, ठीक है। अब परफॉर्मेंस बोनस इन रुपीज़ इक्कीस हज़ार का पर ईयर, ठीक है। अब जो खास बात है जो आपके समझ के बाहर की है थोड़ी सी चीज़, परफॉर्मेंस बोनस आपको इक्कीस हज़ार पर ईयर मिलेगा। इक्कीस हज़ार पर ईयर का मतलब हो गया कि आप अगर ये बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे तो हमारा लिखा हुआ है, इसको मैं हटाता हूँ, इक्कीस हज़ार डिवाइडेड बाई अगर मैं बारह करूँ तो एक सौ पचहत्तर रुपये का महीना ये आपका इसमें ऐड होके आएगा। बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे में एक सौ पचहत्तर रुपये और ऐड कर लेना, ठीक है। इक्कीस हज़ार है, ओ my God, सत्रह सौ पचास हुआ फिर, ओहो, इक्कीस हज़ार और डिवाइडेड बाई बारह, ठीक है, सत्रह सौ पचास रुपये और ऐड कर लेना उसमें, ये आपके हाथ में मिलेगा परफॉर्मेंस बोनस। हालांकि ये चीज़ें जो है वो तभी मिलती है जब आप प्रोजेक्ट में एलोकेटेड हो। प्रोजेक्ट में अगर आप एलोकेटेड नहीं हो तो आपको नहीं मिलेंगे, अगर आप बेंच पे हो तो ये इक्कीस हज़ार पर ईयर आपको नहीं मिलेगा। Engagement PB paid monthly hundred percent achievement level, ये सत्रह हज़ार पाँच सौ ये तभी मिलेगा जब आप, ये मैंने खास बात बताया ना कि जैसे आप बेंच पे हो तो, तो ये दोनों चीज़ें आपको नहीं मिलेगी। वेरिएबल कंपोनेंट, वेरिएबल कंपोनेंट तभी मिलेंगी जब आपको, आपको किसी न किसी प्रोजेक्ट में डाला गया है, आप कोई ना कोई प्रोजेक्ट के लिए काम कर रहे हो, अवेलेबल हो तभी मिलेंगे अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। तो इसमें चालीस हज़ार रुपये, सिर्फ चालीस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये आपको नहीं मिलता। बाकी आपके अगर आप मान लेते हैं कि अगर आप बेंच पे हो, ठीक है, तो आपको मिलेंगे सिर्फ कितने, बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये अगर आप बेंच पे हो, ठीक है। दूसरा केस ले लेते हैं कि अगर आप बेंच पे नहीं हो, अगर आप आ, किसी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो और आप बिलेबल हो तो आपके कितने मिलेंगे, तो अड़तीस हज़ार जो ये रुपए है ना, अड़तीस हज़ार पाँच सौ, इसको डिवाइड कर दो आप बारह से, ठीक है, इसमें आ जाएगा बत्तीस सौ आठ रुपये। तो बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे जोड़ बाईस सौ आठ आया था ना हमारा, तो ये हो गया करीब करीब चौबीस हज़ार आठ सौ, ठीक है। एक बार और डिवाइड कर लेते हैं, शायद मेरे से गलती हो गया, और डिवाइडेड बाई बारह, बत्तीस सौ आठ जोड़ बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे, ठीक है। तो पच्चीस सौ पच्चीस हज़ार आठ सौ रुपये मिलेंगे आपको जो लोग प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, जो लोग प्रोजेक्ट में नहीं है उनको सिर्फ मिलेंगे बाईस हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये। तो ये दोनों डिफरेंस आप ध्यान रखना। ये जो बाद का वेरिएबल कंपोनेंट है सिर्फ उन्हीं को मिलता है जो लोग प्रोजेक्ट में हैं, और बाकी का ये जो चालीस हज़ार रुपये है इसमें सिर्फ दस हज़ार मेडिकल के लिए जाएगा, बाकी के बाकी जो पैसे हैं वो आपको मेडिकल सॉरी वो आपको रिटायरल्स में जाएंगे, तो रिटायर के समय आपको वो चीज़ मिल जाएगा, ठीक है। आगे फ्यूल वगैरह, लीव ट्रेवल अलाउंस, ये सब कार लीज रेंटल, ये सारी चीज़ इसमें नहीं है, ठीक है। अब थोड़ा सा जो दस हज़ार रुपये आप हॉस्पिटलाइजेशन के लिए दोगे उसमें आप देख लो कि हॉस्पिटलाइजेशन कॉस्ट रिम्बर्सन रिइम्बर्समेंट लिमिट तीन लाख साठ हज़ार का रिइम्बर्समेंट है पर ईयर, ठीक है। टर्म लाइफ इंश्योरेंस कवर आपका बीस लाख का है, मतलब आपकी अगर मृत्यु हो जाती है तो बीस लाख रुपए मिलेंगे, और अगर आपकी अ, कोई परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है तो आपको अट्ठारह लाख रुपए मिलेंगे, ठीक है। ये जो दस हज़ार पर ईयर जा रहा है ना उसका ये बेनिफिट है, ठीक है। अब ये आपका welcome message है, फिर ये लोकेशन की बात इन्होंने की है। अभी तो जब का ये offer letter है तब कोरोना का टाइम था, ठीक है, अभी ये ऑपरेशनल नहीं था, तो पोस्टिंग उनके हैदराबाद बताया है बाद का। Medical checkup, H C L T training program, increments and promotions, ये अभी हमारे काम का नहीं है क्योंकि अभी हम फ्रेशर हैं। नोटिस पीरियड, नोटिस पीरियड हमारा नाइन्टी डेज़ का है, आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा मिट चुका है, नाइन्टी डेज़ का है, ठीक है। अग्रीमेंट्स आपके बैकग्राउंड एंड रेफरेंस चेक पे सारी चीज़ें निर्भर करेंगी, ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई होती हैं। वर्किंग आवर आपकी नाइन वर्किंग आवर होती है हर जगह पे, हर एक एमएनसी सर्विस बेस्ड कंपनी में एक घंटे का आपका लंच होता है और नाइन आवर एट आवर का जो आपका काम होता है। लेकिन ये सिर्फ कहने की बात है, आपको दस से ग्यारह घंटे कम से कम काम करने पड़ेंगे अगर आपको अच्छा प्रोजेक्ट मिल गया। मोबिलिटी का मतलब हो गया कि आपको किसी भी कंपनी में आ, किसी भी क्लाइंट लोकेशन पे, कहीं भी किसी भी लोकेशन पे आपको मूव करा सकते हैं। डेपुटेशन ट्रांसफ़र का भी मतलब यही हुआ। और रिटायरमेंट फिफ्टी फाइव ईयर पे ही रिटायरमेंट है इसमें, जहाँ टी सी एस में साठ साल का है वहाँ पे अगर एन सी एल की बात करें तो सिर्फ पचपन साल का यहाँ पे रिटायरमेंट है। पाँच साल आपको कम के यहाँ का आ, काम करेंगे और पाँच साल कम पैसा मिलेगा आपको, ठीक है। Correctness of the detail furnished, ये सारी चीज़ें, डेटा प्रोटेक्शन, कहीं भी बातें लीक नहीं करना है। अदर रूल्स एंड रेगुलेटरीज आप देख लेना, ठीक है। आ, अच्छा, अब ये चीज़ें हो गई थोड़े से एक्सपीरियंस वालों के लिए। Highest qualification, things to remember, the information provided in resume and background verification form must be same. ये सारी चीज़ें आप खुद से समझ सकते हो। अब फोटो कॉपीज़, इन इन डॉक्यूमेंट्स का आपको फोटो कॉपीज़ देना होगा। अब ये सारी चीज़ें सेल्फ अटेस्टेड और इंडक्शन टाइमिंग्स आर दिस, सुबह के नौ बजे से शाम के साढ़े छः बजे तक according to I S T hours. ये आ, हमारे HCL के जितने भी लोकेशंस हैं उनका पूरा पूरा एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है।
अब यहाँ पे जो भी हमारा वो हमने अभी कैलकुलेट किया बेसिक सैलरी, मंथली अलाउंस, ये सारी चीज़ें यहाँ पे ब्रेकडाउन है, ठीक है। तो इसका खास कोई आवश्यकता है नहीं, जब हमने वो चीज़ें पढ़ ली तो फिर यहाँ पे ये चीज़ें पढ़ने का कोई मतलब नहीं बन जाता, ठीक है। अब ये हमारा आगे की अगर बात करें तो ये हमारा Offer Letter एंड हो गया। जो जो मेन बातें थी मैंने बता दी, और अगर इसमें आपको कोई डाउट है कितना In hand मिल रहा है, ये सारी चीज़ें बता दी, प्रोविडेंट फंड कितना जाएगा, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी। अगर इसमें भी डाउट है कि प्रोविडेंट फंड पर मंथ कितना जाएगा तो आप सिंपल सा एक कैलकुलेशन कर लो ना कि पर मंथ आपका प्रोविडेंट फंड अकाउंट में कितना जाएगा, तो इक्कीस हज़ार छः सौ निन्यानवे डिवाइडेड बाई बारह, ठीक है, तो अठारह सौ रुपये के आसपास आपको कंपनी देगी, अठारह सौ आपके अकाउंट से कटेंगे, तो मतलब तीन हज़ार पैंतीस सौ आपके पीएफ अकाउंट में हर महीने जाएंगे, जो कि अगर मैं बात करूं तो लगभग लगभग फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास पर ईयर जाएंगे। अगर आपने मान लीजिए बीस साल काम कर लिया तो forty three thousand into twenty आपके आठ लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये हो जाएंगे, अच्छे खासे अमाउंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड डे, बाय बाय।